तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं बीएड डिग्री को लेकर के एक बड़ी सूचना और साथ ही कुछ प्राइवेट जॉब अपडेट्स, ठीक है, जो स्कूल और अदर अदर फील्ड्स में हैं, ठीक है, स्कूल कॉलेज और बहुत सारी एक दो कंपनी है उन सब में। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग वैकेंसीज को जानेंगे, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है कि बीएड जितने भी लोग किए हुए हैं, ठीक है, वो अब प्राथमिक शिक्षक यानी कि वन टू फाइव के टीचर नहीं बन पाएंगे, ठीक है, जिसको हम लोग प्राइमरी टीचर बोलते हैं, वन टू फाइव के टीचर नहीं बन पाएंगे, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में आप बन सकते हैं लेकिन गवर्नमेंट में नहीं बन पाएंगे। चलिए देख लेते हैं कुछ वैकेंसीज़ के। तो सबसे पहले दो गो स्कूल कॉलेज में ही ज़्यादा वैकेंसी है, कंपनी बहुत कम है। पहला है S B inter college and Jharkhand public high school, ठीक है, यह आपका मनातू और मांझी रांची में स्थित है, ठीक है, और ये C B S E sorry JAC board affiliated है। यहाँ पे जो है आपकी वैकेंसीज आई हैं पीजीटी टीचर की। पीजीटी टीचर में यानी कि जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर है, इसमें आपकी मैथ की वैकेंसी है, केमिस्ट्री की वैकेंसी है, बायोलॉजी की वैकेंसी है। टीजीटी टीचर की बात करें जो सिक्स टू एट के टीचर होते हैं, इसमें आपका Sanskrit, Hindi, SST, English, science, math है ना, फिजिक सॉरी फिजिकल एजुकेशन है यानी कि योगा टीचर। तो ये इतने वैकेंसीज हैं। फिर है हमारा यहाँ पे मदर टीचर एक का आवश्यकता है फॉर प्री प्राइमरी के लिए, छोटे बच्चों के लिए, ठीक है। एक स्वीपर की आवश्यकता है यानी कि सफाई कर्मी की। फिर आपका हॉस्टल वार्डन की आवश्यकता है, एक मेल एक फीमेल की, और computer operator cum office assistant की आवश्यकता है एक, ठीक है। अगर आप यहाँ पे जाना चाहते हैं, मतलब समझ रहे हैं ना, अगर आपको यहाँ पे जॉब करना है तो आपको बोला गया है कि रिपोर्टिंग टाइम नौ से लेकर के कितना बजे तक, और रिपोर्टिंग टाइम नौ और कुछ दीजिए जी, तो नौ से चार होगा, ठीक है। चौदह तारीख लास्ट डेट है, चौदह April Sunday, sorry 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 reporting time Sunday को आपको रिपोर्टिंग टाइम करना है चौदह तारीख को, चौदह अप्रैल को, ठीक है, पहुंच जाना है नौ बजे। और उससे पहले बोला गया है कि प्लीज़ ब्रिंग बायोडाटा, अपने साथ बायोडाटा लाएंगे, चाहे रिज्यूम, ठीक है, चाहे CV, photocopy of all educational qualification and passport size photograph, ये आपको लेके पहुंचना होगा चौदह तारीख डायरेक्टली इंटरव्यू पे, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर लीजिएगा। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो हमारा है यहाँ पे साउथ पॉइंट पब्लिक स्कूल, ठीक है, बुंडू रांची की वैकेंसी। यहाँ पर भी पीजीटी टीचर की दो गो वैकेंसी है, इंग्लिश और साइंस की। टीजीटी टीचर में एसएसटी, जिसमें हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स की आवश्यकता है। पीटीआई, इसमें आपका म्यूजिक, ठीक है, BPEd, MPEd and special sorry specialise in particular game. तो देखिए कोई गेम अगर आपने किया है पार्टिकुलर तो आप यहाँ पे पीटीआई में जा सकते हैं, ठीक है। फिर है हमारा A T L instruction. तो यहाँ पे बोला गया है कि must have knowledge of robotic and A I. A I मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। Individual candidate must submit detail CV, तो आपको डिटेल सीवी देना पड़ेगा, ठीक है। और ये पंद्रह अप्रैल इसका लास्ट डेट है। Application by fifteen four twenty twenty four candidate should be proficiency in English, आपको इंग्लिश भी अच्छे से आना चाहिए। और अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पे इसे कॉल कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है हमारा एक ज्वेलरी दुकान, ज्वेलरी दुकान नहीं बोलेंगे यार, ज्वेलरी शॉप बोलेंगे, ठीक है। तो ये टाटा प्रोडक्ट्स है इनका, और यहाँ पे वैकेंसीज हैं, ज़्यादा नहीं, पाँच पोस्ट है। रिटेल सेल्स ऑफिसर की पोस्ट है आपकी, टोटल तीन गो, ठीक है। और यहाँ पे आउटडोर मार्केटिंग ऑफिसर की पे, मतलब आउटडोर समझ रहे हैं ना, तो पोस्ट नाम से ही आपको पता चल रहा है, इसमें दो पोस्ट है, ठीक है। और यहाँ पे आपको सैलरी अच्छा खासा मिलेगा, बट यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है। इंटरव्यू होगा, walk in interview at tennis का शोरूम, तो ये शोरूम है इनका, जेल, ठीक है, कॉम्प्लेक्स मेन रोड रांची, ठीक है। तो जेल चर्च जो है हमारा कॉम्प्लेक्स मेन रोड रांची पे, जेल रोड पे, वहीं पे होगा इनका। आ, कब, तो नाइन एंड टेंथ अप्रैल, नौ और दस अप्रैल को दो हज़ार चौबीस टाइमिंग रहेगा, ग्यारह से लेकर के तीन बजे तक। ये कॉन्टैक्ट नंबर है, ई एम एल I D है, ठीक है। Salary best in the industry, हाँ मालूम है, इनका जो सैलरी रहेगा ट्वेंटी के प्लस ही रहता है, ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। और अगर आप अच्छा काम करते हैं तो फिफ्टी क्रॉस भी कर जाता है यार। फिर यहाँ पे देख लेते हैं तो J D national B Ed college में वैकेंसीज हैं, और यहाँ पे lecturer lecturer in pedagogy subject Hindi, ठीक है, इसकी एक पोस्ट है। फिर lecturer in perspective in education, और ये आपका फाउंडेशन कोर्स है, ठीक है, या फिर फाउंडेशन जो भी है। फिर यहाँ पे सपोर्ट स्टाफ की वैकेंसी, जिसमें लैब असिस्टेंट, इसमें आपको मिनिमम बी सी ए होना चाहिए, ठीक है, bachelor in computer application with 55% marks. और बोला गया है कि eligibility criteria for all above post shall be as per N C T E norms, ठीक है। तो नेशनल के हिसाब से इन्होंने रखा है। और अधिक जानकारी के लिए आपको यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर, आप इसमें बात कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो अंतिम है जॉब वैकेंसी अकाउंट मैनेजर की, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं अकाउंट्स मैनेजर की दो पोस्ट है, पोजीशन वैकेंट है आपका।
दो गो। और यहाँ पे बोला गया है कि पाँच से छः साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अरे बाबा, ठीक है। और ये आपका हुंडई का शोरूम, हुंडई का जो गाड़ी आता है, ठीक है, उसी की ओर से है। तो अगर आप जाना चाहते हैं तो रांची में शोरूम है इनका, ठीक है। इस पर कांटेक्ट करके बात कर लीजिए अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो, ठीक है। बाकी आप अकाउंट्स में कहीं पर भी मिनिमम फाइव ईयर का भी एक्सपीरियंस, दो साल तीन साल का भी एक्सपीरियंस है ना, फिर भी आप जा सकते हैं। यहाँ पे तो फाइव ईयर लिख दिया है, फिर भी आप एक बार फ़ोन कर लीजिएगा, ठीक है। ये रहा इनका नंबर। और कुछ लोग पूछते हैं, ठीक है, कि क्या आप इनसे कुछ लेते हैं क्या पैसा वगैरह? नहीं नहीं, जब मुझे अच्छा वैकेंसीज लगता है मैं उनको डायरेक्टली वीडियो बना देता हूँ। हाँ, मुझे मेल बहुत सारा आता है कि आप मुझे इस वैकेंसी का प्रचार कर दीजिए, और कुछ का मैं कर भी देता हूँ, ठीक है। जो मुझे आ, लगता है कि हाँ यह जेन्युइन है। कुछ फेक वैकेंसीज होती हैं जिसका मैं नहीं करता हूँ, या फिर जिसमें फंसने का डर रहता है, ठीक है, तो उस टाइप से मैं नहीं करता हूँ। बाकी ईमेल बहुत सारा आता है, हम बोलते हैं पैसा कितना लीजिएगा, हम बोलते हैं यार हाँ जो आपको मन करे दीजिए चाहे नहीं दीजिए, और नहीं ही लेते हैं। और मुश्किल से आज तक मैंने दो बार पैसा लिया होगा, ठीक है। उन लोग भी सोचता है चलो अच्छा आदमी मिला है। <laughs> सुप्रीम कोर्ट का फैसला, बोला गया है कि बीएड धारक जितने भी लोग बीएड किए हुए हैं, ठीक है, तो उन सभी को अब जो है प्राथमिक शिक्षक बनने का मौका नहीं मिलेगा, यानी कि वन टू फाइव के टीचर नहीं बन पाएंगे, आप केवल टीजीटी टीचर बन पाएंगे, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, यानी कि सिक्स टू एट में ही अब आपको पढ़ाना होगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ग्यारह अगस्त 2023 के फैसले से पहले हुई भर्तियां कायम रहेंगी, लेकिन अब जितनी भी वैकेंसीज होंगी उन सब पे आपको बीएड केवल सिक्स टू एट का ही भरना पड़ेगा, ठीक है। मैं हेडलाइंस पढ़ देता हूँ। जैसे कहा गया है, कहा जिस विज्ञापन में बीएड योग्यता शामिल थी, ठीक है, उसमें भर्ती हुई तो बनी रहेगी नौकरी, ठीक है। दूसरा, एक शर्त यह भी कि किसी अदालत ने उन्हें अयोग्य न माना हो या कोई शर्त न लगाई हो। तीसरा, पूर्व में शीर्ष कोर्ट के प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए टी क्या है, एक मिनट यार, बहुत छोटा छोटा लिखा है, वी टी सी व डी एल एड को आ, माना जाएगा योग्य, ठीक है, सही है। फिर है हमारा शिक्षा मित्रों की याचिका पर विचार नहीं। देखिए कुल मिला के ये है, एक बार थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, ठीक है, आप लोग को मालूम ही होगा फिर भी। देखिए अगर कोई कैंडिडेट ट्वेल्थ पास है, ठीक है, और वह डीएलएड कर लिया, क्या कर लिया, डीएलएड कर लिया, ठीक है, तो यह वन टू फाइव में पढ़ा सकता है। या फिर अगर आप ग्रेजुएट भी हैं, यूजी भी किए हैं ग्रेजुएशन, ठीक है, और डीएलएड किए हैं, तो आप वन टू फाइव में पढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आप ट्वेल्थ ग्रेजुएशन किए हैं, यूजी किए हैं, ठीक है, या फिर आप पीजी भी किए और डीएलएड किए तो आप यहाँ पे वन टू फाइव को पढ़ा सकते हैं, ठीक है, ना तो उससे कम ना ही उससे ज़्यादा। आगे देख लेते हैं, अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं, ठीक है, यूजी किए हैं ग्रेजुएशन, और आपने बीएड भी कर लिया है, क्या कर लिया है, बीएड, ठीक है, तो अगर आपने बीएड कर लिया है तो आप सिक्स टू एट के टीचर को पढ़ाएंगे, सॉरी सिक्स टू एट के बच्चों को पढ़ाएंगे, जिसको टीजीटी टीचर बोलते हैं, टीजीटी, ठीक है। अगर आपने पीजी कर लिया है या और फिर बीएड किया है तब भी आप सिक्स टू एट के ही बच्चों को पढ़ाएंगे, ठीक है, बीएड मतलब सिक्स टू एट। उसके बाद अगर आपने पीजी किया है, ठीक है, क्या किया है, पीजी किया है और बीएड भी किया है, ठीक है, यहाँ पे मैंने बताया था अगर आप यूजी किए हैं बीएड किए हैं तो केवल सिक्स टू एट, लेकिन अगर आप पीजी भी कर लिए हैं और बीएड भी कर लिए हैं तो आप सिक्स टू एट के साथ साथ पीजीटी टीचर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपने पीजी कर लिया है और बीएड किया है तो आप पीजीटी टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप केवल ग्रेजुएशन किए हैं और बीएड किए हैं तब आप केवल टीजीटी टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप एमएड वगैरह किए हैं, बीएड के बाद एमएड वगैरह होता है, तो अगर आप एमएड वगैरह किए हैं तो आप कॉलेज वगैरह में भी पढ़ा सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने नेट क्वालिफाई कर लिया है, नेट जेआरएफ वगैरह, तब तो आप प्रोफेसर लाइन में चल जाइए, ठीक है। तो मेरा कहना यही है कि आप स्पेसिफिक एक, एक एरिया को पकड़िए जहाँ पे आप स्टैंड करते हैं, ठीक है, सभी जगह पे नहीं पकड़ना चाहिए, ठीक है, ताकि मजबूती कहीं एक जगह हो और सभी जगह पकड़िएगा तो पकड़ कहीं पर भी अच्छा नहीं बनेगा। हाँ, एक दो आदमी होता है धुरंधर टाइप का, उसकी बात अलग है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको डिटेल में पढ़ना है तो पढ़ लीजिएगा, मैं सबका PDF एक साथ दे रहा हूँ, छः पेज का है, ठीक है। बाय, जोहार झारखंड।